हेलो बच्चों, आप सबका आपके अपने चैनल Govind Math Lectures में एक बार फिर से स्वागत है। तो कैसे हो आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे और आप सबकी तैयारी भी अच्छे से चल रही होगी। तो आज की इस क्लास में हम कक्षा 8 हिंदी विषय की workbook 2023-24 के कार्यपत्रक 91 से लेकर कार्यपत्रक 95 तक सॉल्व करना सीखेंगे। हमने कार्यपत्रक 1 से लेकर 90 तक सभी को बहुत अच्छे से सॉल्व करा दिया है। उनकी लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी हुई है या फिर चैनल की प्लेलिस्ट पर जाकर आप उन सभी क्लासेस को आराम से देख सकते हैं। तो चलिए क्लास शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, नीचे दी गई कविता की पंक्तियों को पढ़कर उन्हें कहानी के रूप में लिखिए। आपके सामने कविता की कुछ पंक्तियां दी गई है, हमें इन कविता की पंक्तियों को एक कहानी के रूप में बदलकर लिखना है। जैसे देखो, मैं घमंडों में भरा ऐठा हुआ, एक दिन जब था मुंडेरे पे खड़ा, आ अचानक दूर से उड़ता हुआ एक तिनका आंख में मेरी पड़ा। मैं झिझक उठा, हुआ बेचैन सा, लाल होकर आंख भी दुखने लगी। मुठ देने लोग कपड़े की लगे, ऐंठ बेचारी दबे पावो भागी। जब किसी ढब से निकल तिनका गया, तब समझ में यूं मुझे ताने दिए, ऐठता तू किस लिए इतना रहा, एक तिनका है बहुत तेरे लिए। तो देखें, इसको हमने कहानी के रूप में लिखा है कि एक दिन मैं घमंड में भरा हुआ अपनी छत की मुडेर पर खड़ा हुआ था। तभी अचानक हवा के साथ उड़ता हुआ एक तिनका आकर कहां पर गिरा, मेरी आंख के अंदर गिरा। और मेरी आंख क्या होगी, अचानक से बिल्कुल लाल हो गई। जिन लोगों को मैं घमंड में आकर ऐंठ दिखा रहा था, वो ही लोग मेरी आंख को देखकर क्या करने लगे, मेरी सिकाई करने लगे। मेरी सिकाई मतलब है मेरी मजाक उड़ाने लगे। उनके व्यवहार को देखकर मेरा घमंड चूर चूर हो गया। तिनका निकलने के बाद मेरी समझ में आया कि किस बात का घमंड करे। एक छोटे से तिनके ने ही मेरा घमंड क्या कर दिया, दूर कर दिया। और ऐंठ भी क्या होगी, मेरी ऐंठ भी दूर हो गई। ठीक, आगे प्रश्न संख्या 2, क्या कभी तुम्हारी आंख में कुछ गिरा है और उसे निकालने के लिए तुमने क्या प्रयास किए, लिखिए। तो मैं कहूंगा कि हाँ, एक बार घर पर पुताई करते समय मेरी आंख में क्या गिर गया था, रंग का छींटा गिर गया था। तो मैंने ठंडा पानी लेकर आंख में छींटे मारे तो रंग क्या हो गया, निकल गया। लेकिन आंख बिल्कुल कैसी हो गई थी, लाल हो गई थी, जो धीरे धीरे 2 से 3 दिनों के अंदर वापस क्या हुई, ठीक हो पाई। ठीक है, आगे बढ़े कार्यपत्रक 92 की तरफ। पत्रिका या दीवार पत्रिका के लिए सूचना लिख पाना। देखें, यहां पर एक सूचना दी हुई है, कोटा विश्वविद्यालय कोटा, महाराव भीम सिंह मार्ग, कबीर सर्किल कोटा। यहाँ पर क्रमांक नंबर है और यहाँ पर दिनांक है। किसकी सूचना है, पुस्तक मेले की सूचना है। किसकी सूचना है, पुस्तक मेले की सूचना दी हुई है। ठीक है, अब देखो पहला प्रश्न।
यह खबर किसके द्वारा प्रकाशित करवाई गई है? किसके द्वारा करवाई गई है? कोटा विश्वविद्यालय कोटा के द्वारा। के द्वारा कोटा विश्वविद्यालय, कोटा विश्वविद्यालय कोटा के द्वारा। फिर इस खबर में किसके बारे में सूचना दी गई है? तो पुस्तक मेले के बारे में। तो हम लिखेंगे कि इस खबर में, इस खबर में पुस्तक मेले की सूचना दी गई है। किसकी सूचना दी गई है? पुस्तक मेले की सूचना दी गई है। ठीक है, आगे बढ़े। तीसरा, आप भी अपने स्कूल में आयोजित होने वाले शिक्षक दिवस उत्सव की सूचना तैयार कीजिए। आप भी आपके स्कूल में शिक्षक दिवस उत्सव की सूचना आपको तैयार करनी है। तो देखें, राऊ मावी अनाद्रा सिरोही, आपके विद्यालय का नाम लिख देना है, क्रमांक नंबर कितना है और दिनांक लिख देनी है। ठीक है, फिर किसकी सूचना है? तो शिक्षक दिवस उत्सव की सूचना है। तो लिखेंगे कि इस विद्यालय में दिनांक पांच दो दो हजार चौबीस को विद्यालय परिवार द्वारा शिक्षक दिवस उत्सव का आयोजन किया जा रहा है, जिसमें अगर कोई प्रतिभागी भाग लेना चाहता है तो प्रभारी महोदय के पास अपना नाम क्या करा दे, अंकित करा दे। तो यहां पर आप शिक्षक दिवस पांच सितंबर को मनाया जाता है, तो यहां पर आप नौ तारीख कर ले, कितनी कर ले, सॉरी नौवा महीना कर ले, पांच नौ दो हजार चौबीस को विद्यालय परिवार द्वारा शिक्षक दिवस उत्सव का आयोजन किया जा रहा है, जिसमें अगर कोई प्रतिभागी भाग लेना चाहता है तो प्रभारी महोदय के पास अपना नाम लिखवा दे। आप सभी सादर आमंत्रित हैं। ठीक है, आप सभी सादर आमंत्रित हैं। विद्यालय परिवार आपके स्वागत के लिए क्या रहेगा, आतुर रहेगा। इधर प्रधानाध्यापक, फिर कहाँ के प्रधानाध्यापक हैं, राव मावी अनाद्रा और उनके साइन। तो ये सूचना होगी आपके शिक्षक दिवस उत्सव की सूचना। आगे बढ़े, कार्यपत्रक तिरानवे, गद्यांश अथवा पद्यांश को पढ़कर समझ के साथ प्रश्नों के उत्तर देना। देखो, नीचे दी गई कविता को पढ़कर प्रश्नों के उत्तर लिखिए। शुद्ध हवा और पानी शुद्ध, खापी बन गए गौतम बुद्ध। बोले सभी प्रेम से रहो, नहीं चाहिए हमको युद्ध। किंतु मिलावट का घी खा, हम सबने यही सीखा, बात बात पर होना क्रुद्ध, बात बात पर करना युद्ध। शुद्ध हवा दो शुद्ध पानी, हम भी बन जाए गौतम बुद्ध। अब देखो प्रश्न क्या है कि कविता के अनुसार मिलावट का घी खाकर हमने क्या सीखा है। तो हम कहेंगे कि कविता के अनुसार क्या लिखेंगे, कविता के अनुसार अनुसार हमने मिलावट का घी खाकर, हमने मिलावट का घी खाकर छोटी छोटी बातों पर गुस्सा करना, छोटी छोटी बातों पर गुस्सा करना और बात बात पर झगड़ा करना सीखा है, बात बात पर झगड़ा करना सीखा है। अगला दूसरा प्रश्न, आपके अनुसार इस कविता का शीर्षक क्या हो सकता है? क्या हो सकता है? शुद्धता का महत्व। क्या हो सकता है? शुद्धता का महत्व, शुद्धता का महत्व। आगे तीसरा, कविता के अनुसार गौतम बुद्ध ने हमें क्या संदेश दिया है? कविता के अनुसार हमें गौतम बुद्ध ने क्या संदेश दिया है? तो देखें, हम लिखेंगे कि गौतम बुद्ध ने, गौतम बुद्ध ने हमें सभी, हमें सभी से प्रेम से बोलने, सभी से प्रेम से बोलने एवं प्रेम से रहने तथा कभी किसी से, कभी किसी से झगड़ा न करने का संदेश दिया है। ठीक, आगे बढ़े। चौथा, क्या आपके आसपास भी ऐसे कोई व्यक्ति है जो बात बात पर क्रुद्ध होते हैं, आप उन्हें कैसे समझाएंगे? तो हम कहेंगे कि हाँ, हमारे आसपास, हमारे आसपास ऐसे व्यक्ति हैं जो बात बात पर क्या होते हैं? बात बात पर क्रोधित होते हैं, बात बात पर क्रोधित होते हैं। ठीक है, उनका गुस्सा शांत करने के लिए, उनका गुस्सा शांत करने के लिए, शांत करने के लिए, ठीक है, उनका गुस्सा शांत करने के लिए हम उन्हें, हम उन्हें क्रोधित होने से, क्रोधित होने से होने वाले, होने वाले नुकसान के बारे में बताएंगे। ठीक है, पांचवा, हवा को शुद्ध रखने के लिए हमें क्या क्या करना चाहिए, अपने विचार लिखिए। तो पहला, अधिक से अधिक क्या करना चाहिए? वृक्षारोपण। पहला हम क्या लिखेंगे कि अधिकाधिक क्या करना चाहिए? अधिकाधिक वृक्षारोपण करना चाहिए, अधिकाधिक वृक्षारोपण करना चाहिए। दूसरा क्या करेंगे कि कूड़े कचरे को, कूड़े कचरे को उचित कचरा पात्र में डालना चाहिए, उचित कचरा पात्र में डालना चाहिए। और क्या कर सकते हैं? और तीसरा, हमें, हमें क्या करना चाहिए? हमें प्रदूषण कम से कम करना चाहिए, हमें प्रदूषण कम से कम करना चाहिए। ठीक है, तो ये कुछ उपाय हैं जो हम हवा को शुद्ध करने के लिए कर सकते हैं। ठीक है, आगे बढ़े, कार्यपत्रक 94, व्यवहारिक व्याकरण, तत्सम और तद्भव शब्दों की पहचान कर प्रयोग कर पाना। तो यहाँ पर हमारे सामने नीचे कुछ शब्द लिखे हुए हैं, ठीक है, इन्हें नीचे बने कॉलम में उचित स्थान पर क्या करना है, आपको लिखना है। ठीक है, तत्सम शब्द मतलब वे शब्द होते हैं जिनका हमें डायरेक्टली अर्थ पता होता है। जैसे तत्सम शब्द की बात करें और दूसरे हैं तद्भव। देखो तत्सम शब्द में कौन कौन से हैं, जैसे वर्षा है ना, फिर दृष्टि, फिर दुग्ध।
अगला अनुज, फिर छत, फिर वृक्ष, फिर आपका वर्ष, फिर कार्य। ये कौन से शब्द हैं? ये शब्द है आपके तत्सम शब्द। अब बात करें तद्भव, तो तद्भव जैसे वर्षा का क्या होगा? बारिश, है ना। दृष्टि का क्या होगा? नजर। फिर आपके इसका दुग्ध, दुग्ध का क्या होगा? दूध। फिर अनुज, अनुज का क्या होगा? छोटा। फिर छत, छत का क्या होगा? छत का देखो यहां पर क्या दिया हुआ है, दुग्ध, बरस, पेड़, छोटा कार्य यहां पर नहीं है, ठीक है। फिर इसका है आपका, फिर कौन सा शब्द है? घी। फिर कौन सा शब्द है? पेड़। फिर बरस, फिर काज, फिर अलग, फिर हाथ। ये कौन से शब्द हैं? तद्भव शब्द हैं। और तत्सम शब्द जो संस्कृत भाषा के शब्द हम कह सकते हैं वो क्या होते हैं? वो होते हैं आपके तत्सम शब्द। अब देखो दूसरा, निम्नलिखित शब्दों के तत्सम रूप लिखने हैं। क्या लिखने हैं? आपके सामने ये तद्भव शब्द दिए हुए हैं और हमें इनके तत्सम रूप क्या करने हैं? लिखने हैं। तत्सम रूप लिखने हैं। जैसे जेठ, तो जेठ को क्या कहेंगे? ज्येष्ठ। घोड़ा को क्या कहेंगे? घोटक। फिर आखर को क्या कहेंगे? अक्सर। दांत को दंत, आंख को अक्सी, कर्म को कर्म, धर्म को धर्म, माटी को मिट्टी और मकान को क्या कहेंगे? गृह। ये क्या हो गए इनके तत्सम रूप। अगला, नीचे लिखे गए तद्भव और तत्सम शब्दों का वाक्य में प्रयोग करना है। पहला है दूध, तो गाय का दूध कैसा होता है? पौष्टिक होता है। हम लिखेंगे कि गाय का दूध पौष्टिक होता है, गाय का दूध पौष्टिक होता है। दूसरा दुग्ध, तो मोहन की दुग्ध डेयरी है, मोहन की दुग्ध डेयरी है। अगला काज, मैं अपना काज स्वयं करता हूं। मैं अपना काम काज ऐसे लिख सकते हैं, मैं अपना काम काज स्वयं करता हूं। मैं अपना काम काज स्वयं करता हूं। और कार्य, अपना कार्य, अपना कार्य समय पर पूरा करना चाहिए, समय पर पूरा करना चाहिए। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। कार्यपत्रक 95, अपनी कल्पना से कहानी अथवा कविता को आगे बढ़ा पाना। आइए कविता को पूरी करते हैं। डाल पर उल्टे लटके बच्चे, तोड़ रहे थे आम वो कच्चे। लगा पेड़ पर था एक चत्ता, गिरा टूटकर उस पर पत्ता। मक्खी सभी लगी थी उड़ने। तो आगे लिखेंगे कि मक्खी सभी लगी थी उड़ने, मक्खी सभी लगी थी उड़ने, मक्खी सभी लगी थी उड़ने, बच्चे एक एक कर लगे गिरने, बच्चे एक एक कर, बच्चे एक एक कर क्या करने लगे, लगे गिरने, बच्चे एक एक कर लगे गिरने। आगे, खा न पाए वो एक आम, खा न पाए वो एक आम, खा न पाए वो एक आम, पेड़ से नीचे गिरे धड़ाम, पेड़ से नीचे गिरे धड़ाम, पेड़ से नीचे गिरे धड़ाम। आगे, वहां से भाग रहे थे घर, वहां से भाग रहे थे घर, वहां से भाग रहे थे घर, दौड़ रहे थे, दौड़ रहे थे, दौड़ रहे थे, दौड़ रहे थे एक के पीछे एक, दौड़ रहे थे एक के पीछे एक। ठीक है, आगे लिख सकते हैं, आया गड्ढा गिरे धड़ाम, फिर एक आया गड्ढा, फिर एक आया गड्ढा गिरे धड़ाम, नहीं खा पाए कच्चे आम, नहीं खा पाए कच्चे आम। ठीक है, घर पहुंचकर कर दिया विश्राम, घर पहुंचकर कर दिया विश्राम, घर पहुंचकर कर दिया विश्राम या किया विश्राम, घर पहुंचकर किया विश्राम।
घर पहुंचकर किया विश्राम, तब जाकर आया मन को आराम, तब जाकर आया, तब जाकर आया मन को आराम। ठीक है, तो इस तरह हमने आपके कार्यपत्रक 91 से लेकर कार्यपत्रक 95 तक सभी प्रश्नों के उत्तर बहुत अच्छे से जान लिए हैं। उम्मीद करता हूं सभी प्रश्नों के उत्तर आपको अच्छे समझ में आए होंगे। तो क्लास देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। यदि आपको मेरी क्लास और मेहनत पसंद आई है तो फिर लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।